देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं सुमन। आज के मुख्य समाचारों में बात करेंगे कांग्रेस नेता rahul gandhi के बयान से एक बार फिर बैकफुट पर आई बीजेपी की। संसद के बाहर कांग्रेस के विरोध प्रदर्शन की। मणिपुर मुद्दे पर अमेरिका से आए बयान की। सनी देओल की फिल्म गदर टू की रेटिंग की। अपराधियों को जल्द पकड़ने के लिए बने नए नियम की। rahul gandhi को लड़कियों की कमी नहीं, कांग्रेस के बयान की। PM Modi से ओवैसी ने पूछे कई तीखे सवाल की। साथ ही बात करेंगे लोकसभा में पेश बिल नाबालिगों से रेप में सीधे मौत की सजा के प्रावधान की। और बुलेटिन के अंत में हम बात करेंगे यूपी विधानसभा के अंतिम दिन सीएम योगी और अखिलेश यादव के बीच हुई तू तू मैं मैं की। इसके साथ ही और भी कई बड़ी खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। rahul gandhi को लड़कियों की कमी नहीं है, फ्लाइंग किस देना ही होगा तो किसी लड़की को देंगे, 50 साल की बुजुर्ग महिला को क्यों देंगे? कांग्रेस विधायक नीतू सिंह का आया बयान। रिलीज के पहले दिन सनी देओल की फिल्म गदर टू ने मचाया गदर, एक्टिंग की खूब हो रही तारीफ, लोग बोले ब्लॉकबस्टर है फिल्म। गृह मंत्री अमित शाह ने कानून व्यवस्था को और मजबूत करने के लिए लोकसभा में पेश किया बिल। अब नाबालिगों से रेप और मॉब लिंचिंग मामले में मौत की सजा तक का प्रावधान रहेगा। इंस्टाग्राम के जरिए सबसे ज्यादा कमाई करने वाले भारतीय हैं विराट कोहली। एक पोस्ट से 14 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करते हैं। अविश्वास प्रस्ताव पर प्रधानमंत्री के बयान के बाद ओवैसी ने कसा तंज, कहा मैंने 11 सवाल उठाए, उनमें से PM Modi ने एक का भी जवाब नहीं दिया और वो ना ही चीन पर एक शब्द बोले। क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि वो अपने पुराने दोस्त शी जिनपिंग से दोबारा मिलने की योजना बना रहे हैं? लोकसभा की कार्रवाई अनिश्चित काल के लिए हुई स्थगित। कांग्रेस नेता अधीर रंजन के निलंबन पर संसद के बाहर विपक्षी दलों ने किया विरोध प्रदर्शन। खड़गे बोले लोकतंत्र को जिंदा रखने के लिए हर जगह लड़ेंगे। दिल्ली में हर घर तिरंगा बाइक रैली को उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने दिखाई हरी झंडी, किया रवाना। केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी बोले 15 अगस्त को हर घर फहराएंगे तिरंगा। ऐसा कभी नहीं होता जैसा लोकसभा में हुआ। नीरव का मतलब तो शांत होता है, इतनी सी बात पर सस्पेंड कर दिया। अधीर रंजन के सस्पेंशन पर बोले कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे। पंजाब में महिलाओं के लिए खुला पहला वुमेन फ्रेंडली शराब ठेका। कांग्रेस बीजेपी ने आप सरकार पर साधा निशाना, कहा बदलाव का यह भयानक रूप। 11 से 16 अगस्त तक घरों, दुकानों और मदरसों पर लगाएं तिरंगा। ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के अध्यक्ष मौलाना शहाबुद्दीन रज़वी ने मुसलमानों से की अपील। अब दुनिया के किसी भी कोने में छिप जाएं अपराधी, गायब रहने पर भी भारत में होगी सजा, आ रहा है नया कानून। आईआईटी दिल्ली के शोधकर्ताओं ने बनाई अब तक की सबसे हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट, जवानों को होंगे कई फायदे।
rahul gandhi ने मणिपुर मुद्दे को लेकर केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री पर बोला हमला, कहा PM Modi ने संसद में मणिपुर पर सिर्फ दो मिनट बात की, सेना दो दिन में हालात संभाल सकती है। ऑनलाइन गेम पर अट्ठाईस फीसदी टैक्स का रास्ता हुआ साफ, लोकसभा में पास हुए GST संशोधन के दो बिल। सपा सांसद शफीकुर रहमान बर्क का विवादित बयान, कहा घर पर तिरंगा झंडा लगाना जरूरी नहीं। जिन्हें चांदी की चम्मच में खाने की आदत, वो गरीब का दर्द क्या समझेंगे। यूपी के सीएम योगी ने सदन में अखिलेश यादव पर कसा तंज। rahul gandhi की सजा पर रोक लगाने से इनकार करने वाले जज को गुजरात से पटना भेजा गया। डॉक्टरों के साथ दुर्व्यवहार किया तो मरीजों का नहीं होगा इलाज, नेशनल मेडिकल कमीशन ने जारी की एडवाइजरी। दिल्ली के स्कूलों में अब बच्चे नहीं चला पाएंगे फोन, सरकार ने जारी की एडवाइजरी। क्लास और लाइब्रेरी में टीचर्स पर भी मोबाइल ले जाने पर रहेगा बैन। शुक्रवार को लाल निशान के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स तीन सौ पैंसठ अंकों की गिरावट के साथ पैंसठ हजार तीन सौ बाईस पर हुआ बंद, तो वहीं निफ्टी एक सौ चौदह अंक लुढ़क कर उन्नीस हजार चार सौ अट्ठाईस पर हुआ बंद। ये तो थी सुर्खियां, अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। कांग्रेस नेता rahul gandhi ने PM Modi पर साधा निशाना, कहा एक तरफ मणिपुर जल रहा है और प्रधानमंत्री संसद में हंस रहे हैं, मजाक कर रहे हैं। दरअसल अविश्वास प्रस्ताव पर PM Modi के बयानों का rahul gandhi ने पलटवार किया है। उन्होंने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मणिपुर में लोग मारे जा रहे हैं, महिलाओं का बलात्कार हो रहा है और प्रधानमंत्री संसद में हंस रहे थे, मजाक कर रहे थे, यह उनको शोभा नहीं देता। ऐसे गंभीर मसले पर प्रधानमंत्री जी को ऐसी असंवेदनशीलता नहीं दिखानी चाहिए थी। विषय कांग्रेस नहीं था, मैं नहीं था, विषय था मणिपुर में हिंसा। प्रधानमंत्री केवल हम पर ही बोलते रहे। राहुल ने अपने राजनीतिक जीवन का उल्लेख करते हुए कहा कि मैं करीब उन्नीस साल से राजनीति में हूँ, मैं हर स्टेट में गया हूँ, बाढ़, सुनामी, हिंसा होती है, हम जाते हैं। उन्नीस साल के अनुभव में मैंने जो मणिपुर में देखा कहीं नहीं देखा। मणिपुर के लिए जो मैंने कहा कि भारत माता की हत्या कर दी है, ऐसा नहीं कहा था। जब हम वहां पहुंचे तो हमें वहां दौरा करना था। जब हम मैतई के इलाके में गए तो हमसे कहा गया था कि अगर कुकी आपकी सिक्योरिटी में हुआ तो हम गोली मार देंगे। कुकी के इलाके में गए तो कहा गया कि मैतई सिक्योरिटी में होगा तो उसे मार देंगे। राहुल ने आगे कहा कि प्रधानमंत्री को ये पता नहीं लग रहा कि हमारे देश में क्या हो रहा है, वो जा नहीं सकते तो कम से कम वहां के बारे में बोले तो सही। जो मणिपुर में हो रहा है सेना उसे तीन दिन में रोक सकती है, लेकिन प्रधानमंत्री जो है मणिपुर को जलाना चाहते हैं, बचाना नहीं। बचाना तो मणिपुर के विधायक चाह रहे हैं हिंसा से लोगों को, लेकिन मोदी सरकार उनकी भी एक नहीं सुन रही। वो बार-बार सरकार को पत्र लिखकर अपनी समस्या का समाधान चाह रहे हैं, ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए ये रिपोर्ट। मणिपुर के 10 और विधायकों ने PM Modi को लिखा पत्र। इस बार केंद्र सरकार से असम राइफल्स को न हटाने के लिए की गई अपील। बता दें कि मणिपुर में लगातार जारी हिंसा को नियंत्रित करने के लिए 10 अगस्त को वहां के 40 मैतई विधायकों ने मोदी सरकार को पत्र लिखा, जिसमें उन्होंने लिखा था कि असम राइफल्स को उनकी वर्तमान तैनाती वाली जगहों से हटाया जाए और उनकी जगह राज्य में सुरक्षा और स्थिरता बहाल करने के लिए राज्य सुरक्षा बलों के साथ विश्वसनीय केंद्रीय बलों की तैनाती की जाए। लेकिन अब वहां के कुकी समुदाय के विधायकों ने पहले वाले पत्र का खंडन करते हुए PM Modi को पत्र लिखा है। पत्र में उन्होंने केंद्र सरकार से असम राइफल्स को न हटाने की अपील की है। कुकी विधायकों का कहना है कि ऐसा होने से राज्य में आदिवासी समुदाय की सुरक्षा खतरे में पड़ जाएगी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कुकी समुदायों ने पत्र में लिखा है कि असम राइफल्स के कर्मी दो युद्धरत समुदायों के बीच बफर जोन बनाने के लिए अपनी जान जोखिम में डाल रहे हैं। भारत का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल असम राइफल्स अपनी स्थापना के बाद से ही देश की आंतरिक और बाहरी रक्षा में योगदान कर रहा है। योगदान तो अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा में आजाद पार्टी के प्रमुख का भी रहा है। उन्होंने भी विपक्ष के इस प्रस्ताव को निराधार बताया। क्या कहा गुलाम नबी आजाद ने, देखिए ये रिपोर्ट। विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव पर आजाद पार्टी के प्रमुख गुलाम नबी आजाद ने जताई नाराजगी। बोले, अगर वोटिंग से भागना ही था तो प्रस्ताव लाना ही नहीं चाहिए था। आजाद ने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि विपक्षी दल इस प्रस्ताव के लिए एक साथ आए थे, लेकिन जब वोटिंग का वक्त आया तो वे बाहर चले गए। हर कोई जानता है कि सदन में भाजपा का बहुमत है, लेकिन अगर उन्हें भागना ही था तो अविश्वास प्रस्ताव बुलाने का क्या मतलब है। उन्होंने सही काम नहीं किया। उन्होंने आगे कहा, जब मुझे पता चला कि वॉकआउट हुआ है तो ये सुनकर बड़ी मायूसी हुई। ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले दो चार महीनों से एक ही मुद्दे पर सभी एक हुए थे, लेकिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की बात आई तो फिर छोड़ दिया। विपक्ष द्वारा लाए अविश्वास प्रस्ताव पर गुलाम नबी आजाद की मायूसी साफ नजर आ रही है। तो वहीं यूपी विधानसभा में सपा अखिलेश यादव के सवाल और सीएम योगी का जवाब हंगामा करने वाला बताया जा रहा है। यूपी मानसून सत्र के अंतिम दिन क्या हुए हैं सवाल जवाब, देखिए ये रिपोर्ट। यूपी विधानसभा में सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने योगी सरकार पर उठाए सवाल। बोले, कहां गया आपका मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट सिस्टम, कहां गई वो फ्रंट कॉरिडोर। बता दें कि शुक्रवार को यूपी विधानसभा में मानसून सत्र का पांचवा और अंतिम दिन था। इस दिन नेता विपक्ष अखिलेश यादव ने योगी सरकार को सवालों के कटघरे में खड़ा कर हमला बोला है। उन्होंने सीएम योगी से पूछा कि आपका मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट सिस्टम कहाँ है, फ्रंट कॉरिडोर कहाँ है? अगर यह आपने बनाया है तो यह गोरखपुर होकर क्यों नहीं जा रहा है? यह सब पिछली सरकारों का बनाया हुआ था। अखिलेश ने तंज कसते हुए कहा कि चैरिटी बिगिंस एट होम। नेता सदन आपने अंग्रेजी अखबार को इंटरव्यू दिया है। गोरखपुर की ऐसी गली बता दें जहां पानी न भरता हो। साढ़े छह साल से आप सीएम हैं, लेकिन आप अपने क्षेत्र में जल भराव ठीक नहीं कर पा रहे हैं। किसानों की आय दोगुनी होने पर अखिलेश ने सवाल पूछते हुए कहा, क्या आपने आलू एक्सपोर्ट किया? क्या आपने चावल एक्सपोर्ट किया है?
मुझे लगता है कि ये दिल्ली और लखनऊ वाले इंजन टकरा रहे हैं। योगी जी बताएं, कब से बंद है एक्सपोर्ट? आम तो पहले भी जाता था, आलू चावल कितना एक्सपोर्ट हुआ यह भी बताएं। इसके साथ ही अखिलेश यादव ने आवारा सांड, बाघ, तेंदुओं पर भी सवाल उठाए। अखिलेश यादव के इन सवालों से कुछ पल के लिए योगी सरकार बैकफुट पर नजर आई, लेकिन मुख्यमंत्री के पलटवार करने के बाद इसे फ्रंट फुट पर देखा जा रहा है। सीएम योगी ने पलटवार करते हुए कहा कि जिस सांड की आप बात कर रहे हो वो खेती बाड़ी का पार्ट नहीं होता। आपके जमाने में ये भुच्चड़ खाने के हवाले होते थे, हमारे समय में ऐसा नहीं है। कुछ लोग जन्म से चांदी के चम्मच में खाते हैं, वह गरीब और किसान की पीड़ा को क्या समझेंगे। चार बार जनता ने जनादेश हम लोगों को ऐसे ही नहीं दिया है। नेता विरोधी दल को जमीनी हकीकत की कोई जानकारी नहीं है। कुछ लोग अपने कालखंड को नहीं देखते। कैसे लगे समाचार कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और देश और दुनिया की बड़ी खबरों के साथ अप टू डेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए।